Jai Guruji संगत जी। संगत जी आप सभी को मेरा नमस्कार है और आइए संगत जी हम सभी सत्संग शुरू करने से पहले गुरुजी का मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी आज के सत्संग बहुत सुंदर है, बहुत खास है। गुरुजी की प्यारी संगत के सत्संग है और गुरुजी अपनी संगत से बेहद प्यार करते हैं और निरंतर गुरुजी महाराज की कृपा अपनी सभी संगत पर बरस रही है और हर एक संगत की बहुत ही ब्यूटीफुल जर्नी है। संगत जी आज की जो संगत की जर्नी है आप उसे सुनिए, सत्संग को ध्यान से सुनिए, पूरा सुनिए, पूरे भक्ति भाव के साथ सुनिए। निश्चित ही आपके जीवन में भी बहुत कुछ बदलाव होंगे। तो चलिए संगत जी सत्संग शुरू करते हैं। संगत जी आज का पहला सत्संग हम बनीता आंटी का सुनेंगे। Jai Guruji, shukrana guruji, सारी संगत को Jai Guruji. गुरुजी महाराज की असीम कृपा मुझ पर, मेरे परिवार पर बरस रही है और मैं बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ गुरुजी महाराज का कि उन्होंने मुझे ये दात बख्शी कि मैं अपना सत्संग आप सबके साथ शेयर कर सकूँ। संगत जी गुरुजी न केवल अपनी संगत की बल्कि पूरी मानव जाति की रक्षा करते हैं। संगत जी ये बात तब सामने आई जब मैं मुंबई से दुबई जा रही थी अपने हस्बैंड और बच्चों के साथ। वहीं पे मैं रहती हूँ और जब मैं वापसी की उड़ान ले रही थी तब हमें एक मृत्यु को चुनौती देने वाला अनुभव प्राप्त हुआ। संगत जी पहली बार दुबई में ही मैंने गुरुजी का सत्संग अटेंड किया और मैं गुरुजी की संगत का हिस्सा बनी। संगत जी मैं आपके सामने सच्चाई के साथ बात रखना चाहती हूँ कि जब मैं सत्संग में गई तब मुझे गुरुजी महाराज में कोई निष्ठा नहीं थी, कोई आस्था नहीं थी। हाँ, क्यूरियोसिटी जरूर थी और मैं इसी जिज्ञासा के कारण गुरुजी के पास सत्संग में गई थी। लेकिन संगत जी सत्संग में मुझे बहुत शांति और सुकून का अनुभव हुआ और मुझे एक आश्वासन मिला अंदर ही अंदर कि कोई है मेरे साथ। और संगत जी जिस दौरान मैं गुरुजी के सत्संग में गई थी वो समय हमारे परिवार के लिए बहुत टफ टाइम था। मेरे हस्बैंड हेल्थ इश्यूज से फाइट कर रहे थे और हम फाइनेंशियल प्रॉब्लम से भी गुजर रहे थे। संगत जी मेरे भाई की डेथ के एक साल के बाद अप्रैल 23 को मुंबई में एक प्रेयर मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई और मुझे वहाँ के लिए जाना था। और संगत जी यह समय ईद के सेलिब्रेशन का फर्स्ट डे था। अब संगत जी फ्लाइट सारी ही फुल जा रही थी और जो भी अवेलेबल सीट थी उसके प्राइस बहुत ज्यादा थे, उसकी टिकट्स बहुत ज्यादा थी। संगत जी जैसे ही टिकट बुक करने के लिए मैंने फॉर्म फिलअप किया, मुझसे न जाने कैसे पेज रिफ्रेश हो गया और पेज के रिफ्रेश होते ही संगत जी मेरी स्क्रीन पर एक नया ही पोर्टल सामने आ गया और उस पोर्टल पर मुझे एक विज्ञापन दिखा, एडवर्टीजमेंट दिखा, जिसमें मुंबई के लिए पहले की तुलना 30% कम रेट पर टिकट्स अवेलेबल थी। संगत जी मुझे डाउट था कि ये एक मार्केटिंग चाल है और मुझे पूरा यकीन था कि जैसे ही मैं टिकट बुक करूंगी जो रेट है टिकट के वो सस्ते नहीं होंगे। लेकिन संगत जी जैसे जैसे मैं आगे फॉलो अप करती चली गई मैं बड़ी आसानी से चेकआउट पेज पर चली गई। लेकिन संगत जी मुझे अभी भी डाउट था कि कुछ गड़बड़ी हो सकती है। और संगत जी जैसे ही मैंने पेमेंट ऑप्शन फिल किया मुझे तुरंत ही एक मेल आया और उस मेल में मुझे ई टिकट प्राप्त हो चुकी थी, जिसमें मेरी टिकट कंफर्म हो गई थी, वो भी बहुत कम रेट पर। और संगत जी, ये किसी भी चमत्कार से कम नहीं था, क्योंकि टिकट बहुत हाई रेट में जा रही थी और जो टिकट मेरे लिए फाइनल हुई थी उसकी डेट और टाइम बिल्कुल मेरे लिए अनुकूल थे। और संगत जी, मेरे मुँह से सिर्फ Jai Guruji Jai Guruji ही निकला, क्योंकि गुरुजी के हस्तक्षेप के बिना ये हो ही नहीं सकता था। संगत जी, पिछली जर्नी के दौरान मैं मुंबई में एक होटल में रुकी थी जो बहुत सुविधाजनक स्थान पर थी। और संगत जी, जो जगह थी वो बहुत ही आरामदायक थी और सबसे महत्वपूर्ण बात, वो बहुत ज्यादा सुरक्षित थी, क्योंकि मैं अकेले ही यात्रा कर रही थी। अब संगत जी, मैंने उसी होटल में जब प्राइस चेक की तो बहुत ज्यादा प्राइस थे। मैं बुकिंग करने के लिए आगे बढ़ने ही वाली थी कि तब मुझे मेरे भतीजे का फोन आया। मैंने उसे अपनी अगली मुंबई यात्रा के बारे में बताया और ये भी बताया कि होटल के रेट कितने हाई हैं। उसने मुझे अपने एक फ्रेंड के बारे में बताया जो होटल के पास ही रहता था और मुझसे प्रॉमिस किया कि वह उससे पूछेगा कि किराए में क्या हमें डिस्काउंट मिल सकता है क्या। और कुछ ही देर के बाद मेरे भतीजे का वापस मेरे पास कॉल आया और मेरे चेक इन और चेकआउट मेरी डेट्स पूछी गई और मुझे डर लग रहा था कि शायद मेरा कमरा बुक नहीं हो पाएगा। और संगत जी, मैं डाउट में ही थी कि काम हो पाएगा या नहीं। मुझे विश्वास नहीं हुआ कि कुछ ही मिनटों के बाद मुझे होटल से एक प्रोफार्मा चालान मिला, वो मैंने फिलअप किया और गुरुजी की कृपा से मुझे वहाँ पर 30% कम रेट पर बुकिंग मिल गई। आप यकीन नहीं मानेंगे संगत जी, मैं मुंबई में जहाँ पर भी रही मुझे हर समय गुरुजी की सहायता मिलती रही। अननोन पर्सन अचानक मेरी सहायता करने के लिए आगे आ जाते, चाहे वो टैक्सी ड्राइवर हो, चाहे होटल के कर्मचारी। जब भी मुझे किसी बात के लिए डाउट हुआ, अपने आप चीजें ठीक होती चली गई, समस्याएं गायब होती चली गई। अब संगत जी, मुझे रिटर्न की फ्लाइट्स लेनी थी जो पूरी तरीके से फुल थी, जिसमें बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक अलग अलग धर्मों के लगभग 180 लोग सवार थे। मेरी सीट पर एक बुजुर्ग महिला बैठी थी। संगत जी, हमारी फ्लाइट को दुबई हवाई अड्डे पर उतरने में 10 मिनट बाकी थे। तब तक सब कुछ सामान्य था, लेकिन संगत जी अचानक ही फ्लाइट दाईं ओर मुड़ गई और कुछ सेकंड के बाद हमारी फ्लाइट बाईं ओर मुड़ गई। आप यकीन नहीं करेंगे संगत जी, फ्लाइट के अंदर सभी पैसेंजर्स में अफरा तफरी मच गई और वे चीख पुकारने लगे। मैंने दुनिया भर में बहुत सारी इंटरनेशनल फ्लाइट ली है, मैंने मौसम की गंभीर अशांति का भी अनुभव किया है, लेकिन संगत जी विमान का जमीन के इतनी करीब होना कोई सामान्य कंडीशन नहीं थी। हमारी फ्लाइट कभी भी दुर्घटनाग्रस्त हो सकती थी। मैंने मन ही मन में Jai Guruji Jai Guruji रटना शुरू किया और जो मेरे पास में मेरी सीट पे बैठे थे उनको ईशु ईशु चिल्लाते हुए सुना, जो कि ईसा मसीह को पुकार रहे थे। और थोड़ी देर में संगत जी हमारी फ्लाइट सीधी हो गई और वो एयरपोर्ट पर उतर गई। आप विश्वास करो संगत जी, उस खतरनाक क्षण में जब मैं मौत के सामने थी, मैं सिर्फ और सिर्फ गुरुजी के बारे में ही सोच रही थी, उनसे अरदास लगा रही थी, उनसे प्रार्थना कर रही थी। मैंने न तो अपनी भलाई, ना तो अपनी मृत्यु के बारे में सोचा और ना ही अपने बच्चों या जीवन साथी के बारे में। और मैंने देखा कि जैसे ही हमारी फ्लाइट एयरपोर्ट पे उतरी, बहुत सारी फायर ब्रिगेड गाड़ियां और बहुत सारे कर्मचारी भागते हुए आए। मुझे ये तो नहीं पता कि मेरे जो साथ में पैसेंजर्स थे उन्होंने इस यात्रा का क्या निष्कर्ष निकाला, लेकिन मेरा मानना है कि गुरुजी ने विमान की कमान संभाल ली थी और उसे सुरक्षित तरीके से उतारा। और संगत जी आज भी जब मैं उन पलों के बारे में सोचती हूँ तो मेरा दिल जोर से धड़क उठता है। Jai Guruji, shukrana guruji, लख लख shukrana guruji. इसीलिए संगत जी मेरा मानना है कि गुरुजी महाराज न केवल अपनी संगत का बल्कि पूरी मानवता की रक्षा करते हैं। गुरुजी महाराज हमारे रक्षक हैं, हमारे सभी प्रकार के दुख मुसीबतों का विनाश करते हैं। मैं गुरुजी महाराज को अनेकों बार धन्यवाद कहना चाहती हूँ, लख लख शुक्राना करना चाहती हूँ। गुरुजी महाराज से अरदास है कि उनकी कृपा दृष्टि अपनी संगत पर ऐसे ही बरसती रहे। Jai Guruji, shukrana guruji. संगत जी अगला सत्संग हम विनोद पी के अंकल का सुनेंगे। Jai Guruji, shukrana guruji, सारी संगत को Jai Guruji. गुरुजी महाराज का बहुत बहुत शुक्राना कि मुझे उन्होंने ये मौका दिया कि मैं अपना सत्संग आप सभी के साथ शेयर कर सकूं। संगत जी मैं मई 2017 में अपने परिवार के साथ गुड़गांव चला गया और उसी शहर में बस गया। वहाँ दोस्त बनाए और वहीं रहकर मैंने अपनी लाइफ को बहुत एंजॉय किया। 3 साल के बाद सन 2020 में मेरी बेटी क्लास 10th की बोर्ड एग्जाम्स देने वाली थी और संगत जी उसी दौरान मेरी वाइफ ने सोशल मीडिया पर गुरुजी महाराज की पोस्ट देखी। वो बहुत एक्साइटेड थी और वो बार-बार मुझे गुरुजी के बारे में बताती रहती थी, लेकिन फिर भी संगत जी मैंने उसकी किसी भी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया। संगत जी मेरी बेटी की जब बोर्ड एग्जाम स्टार्ट हो गए, कोविड नाइन्टीन अपनी पीक पर था और पूरे देश में लॉकडाउन लागू हो गया था। और संगत जी इन्हीं सब अनसर्टिनिटीज के बीच में मैंने वर्क फ्रॉम होम किया। संगत जी शायद गुरुजी का ही आशीर्वाद रहा होगा कि हमें कोविड छू भी नहीं पाया। हालांकि ये बात और है कि मुझे उस समय गुरुजी महाराज पर विश्वास नहीं था। संगत जी कोविड की वजह से देश में अफरा तफरी मच रही थी और बहुत सारे लोगों को अपनी अपनी नौकरी से निकाला जा रहा था। वहीं मुझे भी अपनी नौकरी की स्टेबिलिटी पे डाउट था। अगस्त 2021 में मेरी कंपनी ने एम्प्लॉइज की संख्या कम करना शुरू कर दी। संगत जी मेरे पास अगस्त से लेके दिसंबर तक सिर्फ 3 महीने थे जिसमें मुझे या तो कंपनी के भीतर ही कोई मुझे नौकरी मिल जाती, दोबारा कोई पोस्ट मिल जाता, या फिर मुझे कहीं और ढूंढना पड़ता। ऐसा लग रहा था जैसे मेरी लाइफ रुक सी गई है। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। अब संगत जी मैंने भी बाहर नौकरी को ढूंढना शुरू कर दिया, जॉब के लिए अप्लाई करना शुरू कर दिया। लेकिन कोविड को देखते हुए मैक्सिमम कंपनीज ने संगत जी जो पोस्ट थी, उनकी जो वैकेंसीज थी वो ऑलरेडी कम कर दिए थे। वैसे भी कंपनीज ने बहुत सारे एम्प्लॉयज को निकाल दिया था। सितंबर के महीने में संगत जी हम लोग जयपुर गए और वहाँ एक फेमस 10 किलोमीटर दूर एक बहुत ही प्रसिद्ध हनुमान मंदिर है, वहाँ गए और मैंने वहाँ मंदिर में हनुमान जी से प्रार्थना की कि मुझे एक ऐसी नौकरी मिल जाए जिससे मेरे परिवार की जिम्मेदारियां मैं निभा सकूं, मेरे परिवार की नाव चलती रहे, क्योंकि संगत जी मेरे परिवार में मैं अकेला ही कमाने वाला था। इसी बीच संगत जी मेरी वाइफ ने मुझे कहा कि मैं गुरुजी महाराज से अरदास करूं, उनसे प्रार्थना करूं और वो ही मुझे हिम्मत देंगे, ताकत देंगे। मुझे नहीं पता था कि मेरी वाइफ गुरुजी महाराज को इतना क्यों मानती थी, लेकिन मैंने उसकी बात को माना और ऐसा ही किया। और इसी दौरान संगत जी मैंने अपनी ही ऑर्गेनाइजेशन यानी अपनी ही कंपनी में जो भी मेरे कॉन्टैक्ट्स थे उनसे संपर्क बनाने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि संगत जी मैक्सिमम एम्प्लॉइज मेरे लिए अननोन थे। अब मेरी बहुत इच्छा थी कि मैं बड़े मंदिर जाऊं, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। अब संगत जी मैंने अपने लैपटॉप से गुरुजी महाराज का एक बहुत प्यारा सा स्वरूप डाउनलोड किया और उस स्वरूप के सामने बैठ कर के मैं अरदास करने लगा, प्रार्थना करने लगा, उनसे प्रे करने लगा। और संगत जी देखिए, प्रार्थनाओं में कितना असर होता है। गुरुजी से प्रार्थना करने के एक घंटे बाद ही मुझे ईमेल के जरिए जवाब मिला। एक व्यक्ति का मैसेज आया कि वो मुझसे बात करना चाहता है और मुझे अपनी टीम के किसी ऐसे व्यक्ति से जोड़ना चाहता है जो मेरी मदद कर सके। और संगत जी, गुरुजी महाराज के आशीर्वाद से मैंने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। अगले महीने ही मैंने बहुत सारे प्रोफेशनल से कांटेक्ट किया। और एक बात बताऊं संगत जी, मैं जब भी किसी को कॉल करता, मैं ये सुनिश्चित कर लेता था कि मेरे लैपटॉप या मोबाइल पर गुरुजी महाराज का स्वरूप हो और मैं गुरुजी से मन ही मन बात करता था, अरदास किया करता था। संगत जी, सबसे बड़ी बात तो यह है कि मैंने जीवन में पहले कभी ऐसा कुछ नहीं किया था, लेकिन जैसे जैसे मेरा कनेक्शन गुरुजी महाराज के साथ मजबूत होता चला गया, मेरी आस्था बढ़ती चली गई और मेरी लाइफ में मैक्सिमम चीजें बहुत अच्छी तरीके से सही होने लगी। संगत जी, आप समझ सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन का समय कितना टफ था सबके लिए। जहां एक और दूसरों की नौकरियां जा रही थी, वहीं पर अपनी एग्जिस्टिंग नौकरी को बचाना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। और ऐसे कठिन समय में संगत जी, नई नौकरी पाना बहुत मुश्किल था। लेकिन संगत जी, एक महीने के भीतर मुझे अपनी ही कंपनी से एक इंटरनल प्रपोजल मिला। संगत जी, मैंने गुरुजी को कम्प्लीटली सरेंडर कर दिया। उनकी ब्लेसिंग्स मुझे निरंतर प्राप्त हो रही है और उनकी ब्लेसिंग से मेरे जीवन में बहुत सारे सत्संग हुए हैं। मेरी आस्था दिन प्रतिदिन गुरुजी महाराज के प्रति बढ़ती ही जा रही है। संगत जी, जब लॉकडाउन में ढील दी गई और बड़े मंदिर ने अपनी संगत के लिए ई पास शुरू किए, तो मैं बड़े मंदिर जाने का अपना वादा पूरा करने में कैपेबल हो पाया। और संगत जी, जैसे ही मैंने मंदिर में पहला कदम रखा, वहाँ का एम्बियंस देखकर मेरे रोम रोम खिल उठा। मेरे आंखों से आंसू ही नहीं रुक रहे थे और मुझे यकीन हो चला था कि गुरुजी महाराज और मेरा एक डिवाइन कनेक्शन है, जिसकी वजह से मैं यहाँ मौजूद हूँ। संगत जी, गुरुजी महाराज से जुड़ने से पहले मुझे हमेशा सुप्रीम पावर में डाउट रहता था, लेकिन संगत जी, गुरुजी महाराज ने मेरे माता पिता की तरह मेरी बात सुनी और मुझे मुसीबत से बाहर निकाला और मेरे लिए हर संभव प्रयास किया कि मुझे अच्छे ऑप्शंस मिले। संगत जी, गुरुजी महाराज की बहुत बहुत कृपा मुझ पर है, मेरे परिवार पर है। गुरुजी महाराज ने मुझे थामे रखा हुआ है, संभाले रखा हुआ है। गुरुजी से यही अरदास है कि मुझे और मेरे परिवार को अपने छत्र छाया में ऐसे ही रखना, अपनी ब्लेसिंग्स हमें ऐसे ही देते रहना। गुरुजी महाराज का लख लख शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना। Jai Guruji, shukrana guruji. संगत जी, अगला सत्संग हम नीतिका आंटी का सुनेंगे। Jai Guruji, shukrana guruji. सारी संगत को Jai Guruji. गुरुजी महाराज की मेरे जीवन में असीम असीम कृपाएं हैं। संगत जी, 2019 में मैंने कनाडा में परमानेंट रेसिडेंस के लिए अप्लाई किया और जल्द ही मुझे वहां से इनविटेशन मिला। मैंने जून 2019 में अपने डॉक्यूमेंट सबमिट किए और उसी साल के अंत तक संगत जी परमानेंट रेसिडेंस की मैं कंफर्मेशन के लिए उम्मीद कर रही थी।
संगत जी, इमिग्रेशन सिस्टम में ह्यूज बैकलॉग का मतलब था कि जो मेरा एप्लीकेशन है वो लंबी कतार में था और उसी दौरान संगत जी 2020 में कोविड आया और मेरी फाइल अटक गई। मैंने बहुत बार कनाडाई इमिग्रेशन से संपर्क किया, कांटेक्ट किया अपडेशन पाने के लिए, लेकिन मुझे कोई भी अपडेट नहीं मिली। संगत जी, कैनेडियन पॉलिसी के अकॉर्डिंग इमिग्रेंट्स को मेडिकल एग्जाम्स देनी होती है। मैंने 2020 में अपनी पहली मेडिकल एग्जाम दी। अब संगत जी एक साल के बाद मेरी शादी हो गई और मेरे हस्बैंड पहले से ही कनाडा में रह रहे थे। मैंने एक और इमिग्रेंट मेडिकल एग्जाम दी और मुझे पूरी उम्मीद थी कि मुझे परमानेंट रेसिडेंस मिल जाएगा, लेकिन संगत जी इमिग्रेशन के लिए मुझे फिर से डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना पड़ा और मेडिकल एग्जाम फिर से देनी पड़ी। और संगत जी ये ऐसा करते करते तीसरी बार था। अब मुझे कोई उम्मीद नहीं दिख रही थी कि मुझे यहाँ से कुछ मंजूरी मिलेगी। और उसी समय संगत जी मेरे हस्बैंड, मेरे परिवार वाले पहली बार गुरुजी महाराज के सत्संग में गए। वहाँ पर उन्होंने गुरुजी महाराज से प्रार्थना की, अरदास की कि मुझे जल्द ही मेरा पीआर मिल जाए। और संगत जी गुरुजी महाराज की ब्लेसिंग्स देखिए, सत्संग में जाने के कुछ दिनों के बाद ही मुझे अपना पासपोर्ट जमा करने के लिए ईमेल आया और मुझे अपना सीओपीआर मिल चुका था। लख लख shukrana guruji, अनंतम अनंतम shukrana guruji महाराज आपकी सभी ब्लेसिंग्स के लिए, आपकी कृपा के लिए। गुरुजी महाराज से यही अरदास करती हूँ कि उनकी कृपा मुझ पर, मेरे परिवार पर निरंतर बरसती रहे। Jai Guruji, shukrana guruji.